वैक्यूम क्लीणर प्रॉब्लिम को इस वीडियो में हम सॉल्फ करने वाले हैं क्योंकि इस टॉपिक के ओपर एक्जाम में कोशन आने के चांसे हैं सबसे पहले थो हमें यह समझना पड़ेगा कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एजन्ट का मतलब क्या होता है problem solving agent का मतलब यह होता है कि अगर suppose let's say मैं problem solving agent हूँ अगर suppose मुझे एक problem दिया गया तो उस problem को solve करने के लिए सबसे पहले उस problem का start state मैं निकालने वाला हूँ start state का मतलब उस problem को solve करने के लिए कहा से मैं शुरुआत करूँगा उस state को start state कहते है और उसी problem का goal state भी मैं निकालने वाला हूँ goal state का मतलब एक ऐसा state जहाँ पहुचके मैं यह कह सकता हूँ कि अभी वो problem solve करना हो गया या जिस state के उपर पहुचने के बाद वो problem solve करना हो जाएगा उस state को कहते है goal state but problem solving agent की खासियत क्या है इसकी खासियत यह है कि यह goal state तक पहुचने के लिए जो सबसे ज़्यदा efficient रास्ता है जो सबसे ज़्यदा best रास्ता है या जो सबसे ज़्यदा efficient path है वो path धून निकलता है और उसी path के उपर चलके वो problem solve कर देता है अब जो problem solving agent है उसका जो सबसे पहला और सबसे ज़्यदा important step होता है उस step का नाम है problem formulation बट problem formulation क्या करता है problem formulation problem solving agent को actions बताता है जिनकी मदद से problem solving agent अपने goals तक या अपने goal तक पहुच पाएगा अब यह जो problem formulation है उसके total path steps और उनी पाचो steps का अभ्यास हम करने वाले है अब यहाँ पर हमारे पास vacuum cleaner problem है और इन पाचो steps को हम इस problem के उपर कैसे apply करेंगे वो मैं तुम्हें बताऊंगा और इन पाचो steps को मैं तुम्हें explain भी करूंगा सबसे पहला step है initial state अब इसका मतलब यह है कि यह जो problem है इस problem को solve करने के लिए कहां से मैं शुरुवात करूंगा या कहां से एक problem solving agent शुरुवात करेगा उस state को जिस state से वो शुरुवात करेगा उस state को initial state कहता है अब अगर suppose यह हमारा problem है जहाँ पर हमारे पास दो rooms है A और B तो अब vacuum cleaner अगर है तो वो room A से भी शुरुवात कर सकता है room B से भी शुरुवात कर सकता है उसके ओपर कोई compulsion नहीं है कि इसी चीज से शुरुवात करनी है और इसलिए जो initial state है उसका description मैंने लिखा है कि any state can be designated as initial state कोई भी state एक initial state हो सकता है second step is actions actions का मतलब एक ऐसा description जिसके अंदर जो problem solving agent है वो जो भी actions ले सकता है वो सारे के सारे actions है अब यहाँ पर इस problem के अंदर जो हमारा vacuum cleaner है वो कौन से कौन से actions ले सकता है अब यहाँ पर देखो सबसे पहले एक action होगा that is moving right second action would be moving left right and the third action would be sucking क्योंकि यहाँ पर यह जो dirt है वो उसको सक करनी पड़ेगी तो basically मैंनी जो vacuum clear है हमारा वो total तीन actions ले सकता है moving right, moving left and sucking जो कि मैंने यहाँ पर लिखा है actions in this environment each state has just three actions left, right and sucking यह सक जो भी है and the third step is successor function अब successor function जो होता है वो इस function से denote किया जाता है जिसमें जो S होता है उसका मतलब होता है state और जो A होता है उसका मतलब होता है action and यह जो function है वो यह action लेने के बाद जो problem solving agent है वो किस state के उपर पहुचेगा उस state को return करता है अब इस चीज को या इस function को जब हमारे problem में हम apply करेंगे तो क्या होगा देखो जैसे कि आप ही मैंने बुला कि start state यह भी हो सकता है और start state यह भी हो सकता है मतलब basically start state में जो हमारा vacuum cleaner है वो room A में भी present हो सकता है और वो room B में भी present हो सकता है तो अगर suppose वो room A में present है अगर suppose हमने इस function को यहाँ पर apply किया तो यहाँ पर state के state would be a right क्योंकि वो a room में present है and action के क्योंकि यहाँ पर dirt है इसलिए उस dirt को उसको सक करना पड़ेगा तो action would be sucking अब जब वो यह action perform कर लेगा जब वो सक कर ल सक कर लिया तो वो इस state के उपर पहुचेगा क्योंकि देन वो dirt सक हो जाएगी देन वो सारी के सारी चीज़े clean हो जाएगी बट यह होने के बाद भी हम goal state तक नहीं पहुचे है सारी की सारी चीज़े clean नहीं हुई है यहाँ फिर भी dirt है तो अभी इस function को फिर से हम यहाँ पर जाएगा राइट तो वो जो state है वो रिटर्न करेगा जो कि यहाँ पर इसमें किया है जहांकि वो राइट में चला गया है बट अभी भी सारी की सारी चीज़े साफ नहीं हुई है अभी यह वाला dirt साफ होना बाकि है तो इस function को यहाँ पर हम फिर से apply करेंगे यहाँ पर state के उपर यह पहुचेगा that would be this and अब यह vacuum cleaner अपने गोल स्टेट तक पहुच गया है अगर हमने एक ही बात की है तो ठीक है अब हम बी के उपर जम करते है बी में भी सेम चीज़ है अब यहाँ पे सेम चीज़ हम अपलाई करेंगे the state would be B and action would be sucking then यह apply करने के बाद action perform करने के यहाँ पर अपलाई करेंगे तो यहाँ पर स्टेट होगा A and action would be moving left तो अब यह action perform करने के बाद यानि कि move left होने के बाद वो इस state के उपर आ जाएगा मतलब यह state return हो गया बट अभी भी यह goal state तक पहुचा नहीं है क्योंकि कच्रा है तो यहाँ फिर से state A होगा and action would be sucking तो action perform क करने के बाद सारा का सारा डाउट सक हो जाएगा and finally अपने goal state तक पहुच गया है अगर हमने बी की बात की तो सक्सेसर function का मतलब यह होता है आप exam में पूरा का पूरा डाइगराम ड्रॉ कर सकते हो अब अगले step के उपर जम करता है which is goal test goal test agent को यह बताता है कि जिस state पे agent है व नहीं तो यह उसको बताएगा तभी तो वह आगे बढ़ पाएगा इसको कैसे पता चलेगा कि यह goal state है या नहीं यह उसको बताएगा अगर इसको पता नहीं चला अगर यह होता ही नहीं था तो वह यह इधर ही रहता था इसको लगता था कि यह मेरा goal state है वह आगे बढ़ता और कच्रा clean होता ही नहीं था तो उसको बताने वाला कोई ना कोई चाहिए कि जिस स्टेट के उपर तुप पहुचा है वो गूल स्टेट नहीं आभी तुझे आगे बढ़ने की जरूत है तो गोल टेस्ट उसको बताने का काम करता है और वो आगे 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 बढ़ता जाता है तब तक जब तक गोल टेस्ट तक वो पहुचने जाता तब तक तो गोल टेस्ट इस केस में क्या होगा इस चेक्स वेदर ऑल स्क्राइब जब हमारा जो एजन्ट है वो एक ऐसे स्टेट के पर पहुँच जाएगा जहाँ पर दोनों के दोनों डबबे यह दोनों के दोनों rooms क्लीन है तब गोल बोसके बोलेगा कि भाई अभी तो अपने गोल dais तक पहुच चुका है अब चलना बंदे यह बन हो सकता है तो अधो बन स्टेट्स आते हैं सारे के सारे स्टेट्स को एक नियूमरिक वैल्यू या एक कॉस्ट असाइंड की जाती है जिसके मदद से हम यह आइडेंटिफाय कर सकता है कि गोल स्टेट के ऊपर पहुंचने के बाद एजन्ट ने एफिशन्ट काम किया या नहीं तो अगर इसकी बात की अब जितने number of step होंगे उतना ज़्यादा path cost होगा अब यह सारी की सारी चीज़े draw करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा महनत लगते है इसलिए अगर आप इस वीडियो को एक छोटा सा like दे दोगे तो मुझे काफी अच्छा लगेगा मेरा गला बैट चुका है सुबह से